दुल्हन को शादी से पहले कभी नहीं लेने चाहिए, ये चार ब्यूटी ट्रीटमेंट खराब कर सकते हैं स्किन। शादी से तुरंत पहले आपको कुछ ब्यूटी ट्रीटमेंट लेने से बचना चाहिए, क्योंकि ये आपके लुक को खराब कर सकते हैं। महिला हो या पुरुष, शादी के अवसर को खास बनाने का हर संभव प्रयास करते हैं। शादी की तैयारियों में महिला खूबसूरत दिखने के लिए किसी भी प्रकार की कोई कसर नहीं छोड़ती है। महिलाएँ शादी में आउटफिट, ज्वेलरी, मेहंदी और मेकअप हर चीज को परफेक्ट बनाने की कोशिश करती हैं। शादी से कई महीनों पहले से ही महिलाएँ अपनी त्वचा का विशेष ख्याल रखने लगती हैं, साथ ही कई तरह के ट्रीटमेंट लेने लगती हैं। लेकिन शादी के अंतिम दौर तक यदि कुछ सावधानियां न ली जाए तो ये अवसर आपके रंग को खराब भी कर सकता है। इस लेख में आप जानेंगी कि आपको शादी से पहले किन सावधानियों को बरतने की आवश्यकता होती है। फेशियल कराने से बचें। ये बात सही है कि शादी से पहले फेशियल कराने से चेहरे पर ग्लो आता है, लेकिन आपको ये बात भी समझनी होगी कि ठीक पहले यदि फेशियल से आपकी त्वचा में कोई रिएक्शन हुआ तो आप शादी में अपने चेहरे को सुंदर बनाने की जगह खराब कर लेंगी। कई बार फेशियल से चेहरे पर एकने, जलन व एलर्जी हो जाती है। इसलिए जहां तक संभव हो शादी से करीब सप्ताह भर पहले ही फेशियल करवा लें। बालों को डाई कराने से बचें। शादी से ठीक पहले आपको बालों को हेयर डाई करने से भी बचना चाहिए। अगर आपके बाल तेजी से सफेद होते हैं तो आप इसे करा सकती हैं, लेकिन शादी के दिन से ठीक पहले बालों के साथ किसी भी तरह के प्रयोग से बचें। यदि आपको मनपसंद कलर नहीं मिला तो ये आपके लुक को खराब कर सकता है। हेयर कटाने से भी दूरी बरतें। बालों पर हेयर डाई की तरह ही हेयर कट से भी दूर रहना चाहिए। यदि आप शादी से ठीक पहले हेयर कट लेती हैं और अगर बाल ज्यादा कट गए तो आपको परेशानी हो सकती है, क्योंकि इससे आपका लुक खराब होगा। साथ ही आप शादी के दौरान बालों को अपनी पसंद का नहीं बना पाएंगी। अगर बेहद ज़रूरी हो तो शादी से करीब 10 से 15 दिनों पहले ही बालों को सेट करा लें। वैक्स कराने भी हो सकता है खतरनाक। वैक्स कराने से हाथ और पैर स्मूथ हो जाते हैं। कई लड़कियां शादी से ठीक एक दिन पहले वैक्स कराती हैं।
जबकि महिलाओं व लड़कियों को ऐसा करने से बचना चाहिए, क्योंकि कई बार वैक्स के साइड इफेक्ट की वजह से पैरों और हाथों में इरिटेशन हो जाती है। कुछ मामलों में तो महिलाओं के हाथ पैरों में जलन व लालिमा हो जाती है।